नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel super ideas पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पितृपक्ष श्राद्ध के नियम के बारे में। कौन-कौन से ऐसे नियम हैं जिनका आपको ख्याल रखना चाहिए, जिनका आपको पालन करना चाहिए। आपने अपने बड़े बुजुर्गों से काफ़ी सारे नियमों के बारे में सुना होगा, जैसे कि हम नया मकान, नया वाहन, ऐसी चीज़ें नहीं खरीदते हैं। तो आज की इस वीडियो में उन सभी नियमों के बारे में हम बात करेंगे कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं और किन-किन नियमों का पालन आपको करना चाहिए, यानी कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो दोनों ही चीज़ों को जानेंगे, क्या करें या फिर क्या ना करें। तो श्राद्ध पक्ष में सबसे पहले देख लेते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। अगर संभव हो आपके लिए तो आप श्राद्ध में सोमवार का दिन व्रत रख सकते हैं, यानी कि हफ्ते में एक दिन आप जो है व्रत रख सकते हैं। इसके अलावा पितृपक्ष के हर दिन भूखे और ज़रूरतमंद लोगों को आप खाना खिला सकते हैं, ये खाना खिलाना चाहिए आपको। या फिर आपका जिस दिन भी श्राद्ध है, जिस दिन भी आपके घर में किसी तिथि पर श्राद्ध है, उस दिन आप कुछ गरीब लोगों को फल या कुछ खाना या ज़रूरतमंद लोगों की आप मदद कर सकते हैं। श्राद्ध पक्ष में हनुमान जी के मंदिर जाकर बजरंग बली को चोला चढ़ाना चाहिए। श्राद्ध पक्ष में पिंडदान करना चाहिए। इससे कहते हैं कि पितरों को जल्दी शांति मिलती है और पितृ पक्ष में पितरों को प्रसन्न करने के लिए दान भी जरूर करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि श्राद्ध पक्ष में ऐसा कौन सा काम है जो आपको नहीं करना चाहिए। सो पितृ पक्ष के दौरान कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए, जैसे कि विशेष तौर पर शादी से जुड़ा कोई काम है, या हमें कोई नया सामान नहीं खरीदना चाहिए, जैसे कोई नया वाहन है, नया सामान है, वो हमें नहीं खरीदना चाहिए। हालांकि जिन लोगों के पेरेंट्स हैं, माता पिता हैं, वो खरीदारी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस दौरान मांसाहारी भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। श्राद्ध करने वाले इंसान को नाखून, बाल नहीं काटने चाहिए। इस दौरान आप भूल कर भी किसी पशु पक्षी को कष्ट ना दें, बल्कि उन्हें भोजन कराएं, उन्हें सम्मान दें। और त्रिदोष से सबसे ज्यादा बचना है, सबसे अहम होता है त्रिदोष। और वो क्या है, यानी कि नया घर, नई गाड़ी, जमीन, कपड़े, गहने, सजावटी सामान, ये तो हम सबको ही पता है कि ये सारी चीजें जो है खरीदना श्राद्ध के काल में वर्जित है। लेकिन इसके अलावा भी जो हम हर रोज योग, उपयोग करते हैं, ऐसी तीन चीजें हैं जो आपको श्राद्ध में नहीं खरीदनी चाहिए। वो है सरसों का तेल, झाड़ू और नमक। सरसों का तेल आपको श्राद्ध के दौरान नहीं खरीदना चाहिए। इसके शुरू होने से पहले या फिर श्राद्ध पक्ष खत्म होने के बाद ही सरसों का तेल खरीदे। कहा जाता है इससे शनि का प्रकोप होता है। झाड़ू का संबंध भी धन की देवी मां लक्ष्मी से है। पितृपक्ष में या श्राद्ध में नई झाड़ू खरीदना गरीबी लाता है। और वैसे भी पांच दिन का हमारा दिवाली पर्व आने वाला है और उस दिन तो हम धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदते हैं। नमक, श्राद्ध के दौरान नमक खरीदना भी वर्जित है। बेहतर है कि आप श्राद्ध के भोजन या फिर दान के लिए अगर आपको नमक दान करना है तो वो आप खरीद लें, ठीक है। इसके अलावा आप जो है सिर्फ जो अगर नमक बाय चांस खत्म हो भी गया है, इमरजेंसी है, तो आप वो नमक सिर्फ श्राद्ध के दौरान यूज करें, उसके बाद उसको यूज ना करें।
पितृपक्ष में घर पर शुभ मांगलिक कार्य जैसे कि सगाई, मुंडन, अनुष्ठान, गृह प्रवेश आदि ना करें। साथ ही नया वाहन, मकान आदि खरीदारी से बचें। पितृपक्ष के दौरान कोई भी नई चीज नहीं खरीदनी चाहिए, ना ही मांसाहार भोजन करें, उसका पूरी तरीके से त्याग करें। हो सके तो लहसुन प्याज युक्त भोजन पकाएं। साथ ही खाने के लिए कांच और लोहे के बर्तनों का प्रयोग ना करें। पितृपक्ष के समय आपको खाने पीने की चीजों पर विशेष सावधानी बरतनी होती है, जैसे कि इस समय पर चना, काला नमक, खीरा, सरसों का साग, जीरा, लौकी, ये सब खाने के लिए मना किया जाता है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा मिर्च वाला खाना, बैंगन, सफ़ेद तिल, लौकी, मूली, काला नमक, जीरा, सत्तू, मसूर की दाल, चने, सरसों का साग, इनका भी सेवन नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में पितरों के लिए श्राद्ध से जुड़े सभी कार्य सूर्य के प्रकाश में ही कर लेने चाहिए, यानी कि संध्या काल या रात्रि के समय पर श्राद्ध नहीं करना है और साथ ही कर्ज लेकर भी श्राद्ध नहीं करना है। जो आपकी श्रद्धा है वो आप श्राद्ध करें, ठीक है। तो जो आपकी श्रद्धा है वही आप अपनाएं। ऐसा नहीं है कि आपने कहीं पर देख लिया कि इस तरीके से पूजा करनी चाहिए, ये करना चाहिए। जो आपके घर में होता आ रहा है वही आप करें, लेकिन उसके लिए कर्ज ना लें। जो आपकी श्रद्धा है, जो आपसे बन पड़ता है, उसी तरीके से आप जो अपना श्राद्ध करें। श्राद्ध के खाने को लोहे के बर्तन में नहीं बनाना चाहिए। इसके लिए आप तांबे, पीतल या किसी अन्य धातु के बर्तन का उपयोग कर सकते हैं। हो सके तो पितृ के दौरान, पितृपक्ष के दौरान बाल और दाढ़ी ना कटवाएं, इससे आपको धनहानि होती है। श्राद्ध में ग्रह कलह, स्त्रियों, साधुओं का अपमान, बड़े बुजुर्गों की बात न मानना, बच्चों को कष्ट देना, ऐसा नहीं करनी चाहिए। पूर्वज हमारे बड़े बुजुर्ग हैं, पितर जो हम हमारे हैं वो हमारे पूर्वज हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, तो वो अपने घर में सुख शांति देखना चाहते हैं। आप मान के चलो कि अगर आपके घर में कोई बड़ा बुजुर्ग आता है तो आप किस तरीके से अपने घर में पेश आते हैं कि बड़ा बुजुर्ग खुश रहे कि हाँ सब सुख शांति से हमारे घर में रह रहे हैं। तो ये जो पितृ हैं हमारे, जो हमारे पूर्वज हैं, पंद्रह दिन के लिए धरती पर आए हैं, तो आप इनको इसी तरीके से दिखाएं कि वो संतुष्ट हों कि मेरे परिवार में सब कुछ हंसी खुशी है, सब कुछ प्यार से सब लोग रहते हैं। इसके साथ ही आपको अपनी पूजा का पूर्ण पूर्ण मिलता है। अगर आप कलह दिखाएंगे तो पितृ भी नाराज होंगे और आपको अपनी पूजा का पूरा फल नहीं मिलेगा। पितृपक्ष के दौरान भारी भोजन के सेवन से भी बचना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार पितृपक्ष के समय में असमय और अकारण यात्रा करना भी वर्जित बताया गया है। बिना उद्देश्य के यात्रा ना करें। यात्रा जरूरी है तो मुहूर्त देखकर निकलें। दिशाशूल का ध्यान रखें। यदि दिशाशूल है और जाना आवश्यक है तो ज्योतिषी उपाय करके यात्रा आराम करें। पितृपक्ष के दिनों में सहवास ना करें, इसे वर्जित माना गया है। भाद्रपद पूर्णिमा से आश्विन अमावस्या तक पितृपक्ष होता है। इसमें पितरों की पूजा की जाती है। इस वजह से इसमें ब्रह्मचारियों के नियमों का पालन किया जाता है, तो आपके पितृ आपसे और ज्यादा प्रसन्न होते हैं। पितृपक्ष में किसी से भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। इसके अलावा किसी को अपशब्द नहीं कहना है, सट्टा खेलना, किसी के साथ छल कपट करना, इस तरीके के कार्य नहीं करने चाहिए। इससे आपके पितृ देवता नाराज होते हैं। साथ ही श्राद्ध पक्ष में ब्रह्मचार्य का पालन करें। पितृपक्ष में यदि आपके दरवाजे पर कोई भी आया, चाहे वो कोई जानवर हो, साधु हो, उनका अपमान ना करें। इन लोगों का अपमान करने से आपके पितृ नाराज होते हैं। साथ ही घर की चौखट पर यदि कोई गाय है, कुत्ता है, भिखारी आता है तो उसका भी अपमान ना करें।
श्राद्ध के दौरान तर्पण के लिए काले तिल का प्रयोग करना चाहिए। इस दौरान भूल कर लाल या सफेद तिल का इस्तेमाल ना करें। साथ ही श्राद्ध करने के लिए लोहे के बर्तन का इस्तेमाल ना करें और जो है आप इस दौरान पीतल के बर्तन में जैसे खाना बना सकते हैं, तांबे के बर्तन में पानी पी सकते हैं, वो आपको करना चाहिए। श्राद्ध के लिए आप जो भोजन बना रहे हैं उसे न तो आप चखें और न ही पहले खुद खाना चाहिए। पहले श्राद्ध के लिए निकालें, क्योंकि कई लोगों की आदत होती है खाना बनाने के बाद चखते हैं, तो वो आप यहाँ पर ना करें। शुद्धिकरण से आपका पूरा का पूरा आप खाना बनाएं। तो ये थी दोस्तों आप सभी लोगों के लिए सारी जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है श्राद्ध को लेकर तो आप हमें बेझिझक कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक धन्यवाद।